Namskar Mitro, मैं भरत राणेजा अपने ज्योतिष प्रोग्राम में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। मित्रों, आज हम बात करेंगे शंख योग के बारे में। चाहे आपकी जन्म कुंडली किसी भी लग्न की हो, चाहे कोई भी लग्न की जन्म कुंडली हो, आपकी जन्म कुंडली में ये राजयोग कैसे बनता है ये वीडियो देखकर आप जान सकते हैं। और मित्रों, शंख योग जो है वो शुभ फल देने वाला है, यानी जिन लोगों की जन्म कुंडली में शंख योग होता है ऐसे व्यक्ति उच्च पदासीन होते हैं या अच्छे व्यापारी होते हैं। इनके अंडर में 30, 40 या इससे अधिक कर्मचारी जो हैं वो काम करते हैं। इनका अच्छा खासा जीवन होता है, सुखी जीवन वाले ये होते हैं व्यक्ति और जातक जिनकी जन्म कुंडली में शंख योग होता है। तो ये शंख योग कैसे बनता है मित्रों, डिस्प्ले पर जो आपको कुंडली दिखाई दे रही है उसमें आप देखेंगे ये दसम भाव है और दसम भाव का जो स्वामी होगा यानी मेष राशि है तो उसका स्वामी मंगल है और वृषभ राशि है तो उसका स्वामी शुक्र है। इस तरह आपको देखना है कि दसम भाव में कौन सी राशि आ रही है। उस राशि का स्वामी जो होगा वो दसमेश कहलाता है और दसमेश जो है जन्म कुंडली में दसमेश अगर चर राशि में हो, दसमेश चर राशि में होना चाहिए। दसम भाव का स्वामी जो है वो चर राशि में हो, यानी कि मेष राशि में हो या फिर कर्क राशि में हो या तुला राशि में हो या मकर राशि में हो। आपको देखना है आपकी कुंडली में दसम भाव का स्वामी जो है वो दसमेश कहलाता है और दसमेश जो है या तो मेष राशि में होना चाहिए या कर्क राशि में या तुला राशि में या मकर राशि में होना चाहिए। मेष राशि यानी एक नंबर, चार नंबर कर्क राशि, सात नंबर तुला राशि और दस नंबर मकर राशि। तो चर राशि में दसमेश होना चाहिए। चर राशि कौन कौन सी है, यानी दसम भाव का स्वामी जो होगा वो एक नंबर, चार नंबर, सात नंबर या दस नंबर में बैठा है तो वो चर राशि में बैठा है। अब आपको देखना है कि भाग्य भाव का स्वामी जो है वो स्वराशि में होना चाहिए या अपनी उच्च राशि का होना चाहिए, तभी ये योग बनेगा जो शंख योग कहलाएगा। और ये शंख योग जो है वो शुभ फल देने वाला योग है। तो भाग्य भाव का स्वामी जो है वो स्वराशि का या उच्च राशि का होना चाहिए या फिर अपनी मित्र राशि में यानी बलवान होना चाहिए, किसी भी तरह से अस्त नहीं होना चाहिए। और दसमेश जो है वो चर राशियों में बैठा होना चाहिए, तभी जन्म कुंडली में बनता है शंख योग। तो मित्रों, ये जो जानकारी मैंने दी, ये शंख योग के बारे में जानकारी मेरे द्वारा दी गई जानकारी से आप अवश्य संतुष्ट होंगे। आपको किसी भी तरह की जानकारी चाहिए तो कमेंट करके बताएं, अवश्य उस संबंध में जानकारी देने का प्रयास करूंगा। फिर मिलेंगे नई जानकारी लेकर। धन्यवाद।